सो गाइज़, आज का ये जो इंसिडेंट है इसका मुझे प्लेस नहीं पता कहाँ का है। मेरे पास सिर्फ लोगों के नाम है जिनके साथ ये इंसिडेंट एसोसिएटेड है। तो पहले मैंने सोचा कि इस इंसिडेंट को, इस मेल को मैं कवर ही नहीं करूंगा, क्योंकि जब ये मेल मैंने शुरू से पढ़ी तो उसमें शुरू से ही ये मेंशन किया गया था कि ये जो सब्सक्राइबर है ये प्लेस का नाम नहीं बता सकते कि ये इंसिडेंट आखिरकार है कहाँ का। तो मैं इसको स्किप करने वाला था, लेकिन पता नहीं क्यों सेकेंड थॉट आया कि इस स्टोरी को एक बार पढ़ लिया जाए। उसके बाद मेरे लिटरली गूज बम्प्स आ गए और मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी वही फील करो जो मैंने फील किया इस इंसिडेंट को पढ़ने के बाद। इसमें ना कोई ब्लैक मैजिक है, ना कोई वशीकरण है, बल्कि एक दोस्त की आत्मा अपने ही दोस्तों से बदला लेने के लिए वापस आई और इतने ज़्यादा भयानक वे में कि आपके लिटरली रोंगटे खड़े होने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बेसिकली ये जो इंसिडेंट है ये है अर्ली 2000 का, और जो लोग इस इंसिडेंट के साथ एसोसिएटेड हैं उनके नाम हैं कमल, विकास, विशाल और सुमित। और साथ ही इसमें एक लड़की भी है इनके अलावा जिसका नाम था जया। तो बेसिकली ये जो सारे दोस्त थे ये सारे के सारे एक ही कॉलेज में पढ़ते थे, पर अलग-अलग स्ट्रीम में। और ये जो इंसिडेंट की शुरुआत हुई थी वो एक फीलिंग के चलते हुई थी, जो फीलिंग्स आई थी विकास को। कॉलेज में बहुत सारे लड़के थे, लेकिन विकास उन सबसे अलग था। जो विकास था वो हार्मोनली बाकियों से डिफरेंट था, मतलब उसकी हरकतों में, उसकी बातों में थोड़ा सा फेमिनिन टच था। तो लोगों को अभी तक सिर्फ यही लगता था कि विकास की शायद हरकतें ही ऐसी हैं, लेकिन असलियत कुछ और ही थी। अब जो विकास था वो एक फ्लैट में रहता था। विकास फाइनेंशियली बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था, मतलब 2000 के अराउंड जब लोग इतना इजीली स्कूटर अफोर्ड नहीं कर पाते थे तो विकास के पास उस टाइम पे एक गाड़ी थी। और विकास के साथ उसके फ्लैट में दो दोस्त और भी रहते थे जो कि ज़्यादातर विकास के पैसों से ही काम चलाते थे। इन दोनों का नाम था विशाल और सुमित। ये तीनों दोस्त साथ में ही रहते थे। इनमें से विकास का स्ट्रीम अलग था और विशाल और सुमित का स्ट्रीम अलग था। बेसिकली रहते तीनों इकट्ठे थे, लेकिन क्लासेस अलग अलग लगती थी। इसके बाद जो विकास का बैच था बेसिकली उसमें विकास के साथ ज़्यादा लोग बात करने में इंटरेस्टेड नहीं होते थे, क्योंकि जो लड़के थे वो मोस्टली विकास का मजाक ही उड़ाते थे, उसके मज़े लेते रहते थे। मतलब मुंह पे तो उसके साथ अच्छे से बात करते थे, लेकिन जैसे ही विकास आगे पीछे होता था तो उसके बहुत मज़े लेते थे। वहीं जो गर्ल्स थी उनके साथ विकास की हल्की फुल्की बनती थी, लेकिन वो भी विकास के साथ ज़्यादा घूमना फिरना अवॉइड ही करती थी, क्योंकि उस समय ये बात इतनी नॉर्मल नहीं थी। मतलब कोई लड़का हो और उसकी हरकतें थोड़ी सी फेमिनिन हो तो लड़कियां भी इसके चलते उसको थोड़ा अवॉइड ही करने की कोशिश करती थी। उस समय जैसा मैंने आपको बताया लोग इन चीज़ों को लेके इतना ओपन अप नहीं थे और मे बी ना ही एक्सेप्टेंस थी इन चीज़ों की। तो जो विकास था वो बहुत ही ज़्यादा आइसोलेटेड फील करता था कॉलेज टाइम में, लेकिन जैसे ही वो वापस फ्लैट पहुंचता था तो जो उसके दोस्त थे उन्होंने कभी भी विकास को ऐसा फील नहीं होने दिया। उनके असल में विकास के साथ कुछ फ़ायदे भी थे।
वो विकास के साथ इसीलिए रह रहे थे इतना कंफर्टेबली क्योंकि जो मैक्सिमम चीज़ों का खर्चा था वो विकास ही उठाता था और उन दोस्तों को विकास के बिहेवियर से कोई प्रॉब्लम ही नहीं थी। एक तो शायद उनका मतलब था विकास से और दूसरा वो शायद सच में विकास के साथ थोड़ा अटैच्ड भी थे। तो इसके बाद चीज़ें अभी एज इट इज़ ही चल रही थी, लेकिन विकास के ही बैच में उसके साथ एक लड़का पढ़ता था जिसका नाम था कमल। कमल बहुत ही ज़्यादा रिजर्व्ड इंसान था, मतलब वो कॉलेज में ज़्यादा लोगों से बात बात करता ही नहीं था, वो अपनी पढ़ाई में ध्यान देता था। उसके अलावा उसकी एक फ्रेंड थी जया, उसके साथ वो कभी-कभी हैंग आउट कर लेता था, कभी-कभी बातें कर लेता था। इसके अलावा मोस्ट ऑफ द टाइम्स वो कॉलेज में, क्लासरूम्स में या फिर कॉलेज के कैंपस में अकेला ही दिखाई देता था। तो जो कमल था उसने विकास को बहुत बारी देखा था इस तरह से आइसोलेटेड फील करते क्लास में, तो वो थोड़ा सा विकास को लेके कंसर्न था कि इसमें इसकी क्या गलती है जो उसके साथ हो रहा है या फिर जैसा उसकी हरकतें हैं। तो उसका मन था कि वो विकास को थोड़ा कंफर्टेबल फील करवाए और उसको कंसोल करे इस सब के चलते। इसी के लिए उसने विकास की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया। विकास को चीज़ें थोड़ी ऑकवर्ड लग रही थी इनिशियली, शायद उसको लग रहा था कि ये भी उसका मजाक उड़ाएगा उसकी पीठ पीछे, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। धीरे धीरे दोनों बहुत अच्छे दोस्त बनने लग पड़े और मोस्ट ऑफ द टाइम्स कभी भी कुछ स्टडी से रिलेटेड, कुछ नोट्स वगैरह से रिलेटेड कुछ भी डिस्कस करना हो तो वो दोनों एक दूसरे से ही करते थे। धीरे धीरे चीज़ें विकास के लिए सॉर्टेड होती जा रही थी। जो वो आइसोलेटेड फील करता था अब उसको एक्साइटमेंट होती थी क्लास में जाने के लिए। शायद विकास कमल के लिए कुछ और फील करने लग पड़ा था। तो अब इसके बाद धीरे धीरे विकास और कमल बहुत अच्छे फ्रेंड्स बनते गए। इसी के चलते विकास ने कमल को विशाल और सुमित से भी मिलवाया, क्योंकि ऑब्वियसली विकास के वही फ्रेंड्स थे इससे पहले, लेकिन अब कमल भी इनके साथ जुड़ गया था। ये चारों दोस्त बहुत फ्रीक्वेंटली मिलने लग पड़े और इसी के चलते कमल को इन तीनों दोस्तों ने अपने फ्लैट में बुलाया। क्योंकि कमल के इतने ज़्यादा दोस्त नहीं थे कॉलेज में, तो उसने भी इस बात के लिए मना नहीं किया, क्योंकि उसको पता था कि फ्रेंड्स बनाने की, फ्रेंड्स के साथ हैंग आउट करने की यही उम्र होती है। तो वो बहुत फ्रीक्वेंटली विकास के अपार्टमेंट में जाने लग पड़ा। धीरे धीरे इनकी दोस्ती और भी अच्छी होती गई। तो जो फ्लैट था इनका वो इस तरह से था कि जो विशाल और सुमित थे वो अलग रूम में रहते थे और विकास एक अलग रूम में रहता था। तो कमल जब भी जाता था तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स वो विकास के रूम में ही सोता था। दोनों बातें करते थे, मस्ती मजाक करते थे और चीज़ें काफ़ी सॉर्टेड हो गई थी। लेकिन अब कुछ बहुत अजीब, कुछ बहुत भयानक होने वाला था। असल में जो विकास था उसके दिल में धीरे धीरे कमल के लिए फीलिंग्स आने शुरू हो गई थी और वो चाहता था कमल को प्रपोज करना, लेकिन अभी वो इतनी हिम्मत नहीं जुटा पा रहा था। उसको लग रहा था कि अगर वो ऐसी बात कमल से करेगा तो हो सकता है उनकी जो दोस्ती है वो भी टूट जाए, और फिर से वो नहीं चाहता था कि वो क्लास में उसी तरह से आइसोलेटेड फील करे जैसा वो इनिशियली करता था। तो वो अभी इन चीज़ों को अवॉइड कर रहा था, लेकिन जब फीलिंग्स बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो उसने विशाल और सुमित से यह सब कुछ शेयर किया। अब विशाल और सुमित ने भी देखा था कि कमल जब भी उनके पास आता था तो वो विकास के साथ ही रुकता था। दोनों काफ़ी अच्छे दोस्त भी थे, तो उन्होंने भी विकास को मोटिवेट करना शुरू कर दिया कि तुम्हें अप्रोच करना चाहिए, हो सकता है वो भी तुम्हारे लिए सेम चीज़ें फील करता हो। धीरे धीरे विकास को उन्होंने इतना पम्प्ड अप कर दिया कि विकास ने प्लान किया कि वो अब अप्रोच करके रहेगा इस चीज़ के लिए, वो कमल को प्रपोज करके रहेगा। अब वैसा ही विकास मौका ढूंढ रहा था। वो कॉलेज जाता था, लेकिन वहाँ पे most of the times Kamal के साथ जया भी होती थी, तो वो चाह के भी अपने दिल की बात नहीं कर पा रहा था। अब फाइनली उसको मौका मिला। एक दिन ऐसा आया जब उसको कमल अकेला मिला, तो विकास ने कमल को कैंटीन एरिया में चलने के लिए कहा साथ में। उसने कहा कि उसे कुछ ज़रूरी बात करनी है और वहीं कमल ने भी इस चीज़ के लिए मना नहीं किया। दोनों कैंटीन में पहुंचे। तो अब कैंटीन में जाके विकास ने बहुत हिम्मत करके अपने दिल की बात कमल को बताई, लेकिन कमल बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज्ड था, उसने एक्सपेक्ट ही नहीं किया था ऐसा कुछ भी। कमल ने बहुत रिस्पेक्टफुली विकास को समझाया। उसने उसको बताया कि मेरे दिल में तुम्हारे लिए सॉफ्ट कॉर्नर था बिकॉज मुझे लगता था कि तुम क्लास में आइसोलेटेड फील करते हो, और अभी भी है ऑब्वियसली, वो अभी भी उसको बहुत अच्छा दोस्त मानता है, लेकिन वो बिल्कुल स्ट्रेट है और उसके दिल में ऐसी कोई भी फीलिंग्स नहीं है। वहीं उसने जया को पसंद करना शुरू कर दिया था और यही सब कुछ उसने विकास को भी बताया। विकास बहुत हार्ट ब्रोकन था, लेकिन वो समझ रहा था कमल की फीलिंग्स को भी और वो उसकी फीलिंग्स की रिस्पेक्ट भी कर रहा था। हालांकि दोनों की दोस्ती इसके बाद भी एज इट इज़ ही थी, लेकिन शायद कुछ अजीब होने वाला था। इसके बाद विकास अपने फ्लैट की तरफ चला गया। वहीं कमल जया से मिला। जया ने जैसे कमल को देखा तो उसको कमल बहुत ऐसे टेंस्ड लग रहा था, बड़ा कंफ्यूज्ड सा लग रहा था। तो जया ने कमल से पूछा कि इसका रीज़न क्या है, मतलब जो वो थोड़ा उखड़ा उखड़ा सा ऑफ सा लग रहा था उसका रीज़न क्या है। पहले तो कमल ने काफ़ी टाइम अवॉइड किया, लेकिन उसको लग रहा था कि मे बी जया अंडरस्टैंड करेगी, जया समझेगी इन चीज़ों को। तो उसने जया से शेयर किया जो कुछ भी उसके और विकास के बीच में हुआ था। जया बहुत ज़ोर ज़ोर से हंसने लग पड़ी। इसी पे जो कमल था उसने जया को डांटा कि तुम्हें ऐसे मजाक नहीं उड़ाना चाहिए किसी की फीलिंग्स का, जो भी है वो इंसान अच्छा है। जया ने वहाँ पे तो अपनी हंसी कंट्रोल कर ली, लेकिन जया के दिमाग में कुछ बहुत बड़ा चल रहा था। इसके बाद जया जैसे ही वापस अपने पीजी गई तो उसने अपनी सारी फ्रेंड्स को इसके बारे में बता दिया, क्योंकि जया को गॉसिपिंग की बहुत आदत थी। धीरे धीरे विद इन अ डे विकास को और कमल को पता भी नहीं चला, लेकिन विकास के इस प्रपोजल के बारे में सारे कॉलेज को पता चल गया था और हर इंसान अगले दिन विकास को बुली कर रहा था, मजाक की नज़रों से देख रहा था और उस पर हंस रहा था, क्योंकि उन दिनों कॉलेज में लोगों के लिए ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल भी फेमिलियर नहीं था कि एक लड़का एक लड़के को प्रपोज कर रहा है। ये चीज़ बहुत अजीब थी सबके लिए और हर इंसान इसका मजाक उड़ा रहा था। विकास को बहुत ऑकवर्ड लग रहा था, लेकिन ये तो सिर्फ शुरुआत थी। इसके बाद विकास के साथ ये चीज़ें डेली होने लग पड़ी। यहाँ तक कि चीज़ें इतनी वर्स्ट होगी कि स्टूडेंट्स ने विकास को नाम देने शुरू कर दिए अलग अलग, बहुत घटिया, बहुत अजीब से नाम।
विकास बहुत ही ज़्यादा दुख में था और इनफैक्ट वो कमल से भी बात नहीं कर पा रहा था। धीरे धीरे दोनों की दोस्ती भी ख़त्म होती जा रही थी और विकास इतने ज़्यादा ट्रोमा में चला गया था कि उसने कॉलेज आना ही बंद कर दिया। वो सिर्फ अपने फ्लैट में बैठा रहता था और रोता रहता था। वहीं जो विशाल और सुमित थे उनसे विकास की ये हालत नहीं देखी जा रही थी। वो उसको समझाते रहते थे कि ऐसा कुछ नहीं है, सब नॉर्मल है, लेकिन विकास जानता था कि उसके दिल पे क्या गुजर रही थी। अब विकास ने प्लान किया कि वो वापस अपने घर चला जाएगा, वो ये सब कुछ और नहीं सह सकता। लेकिन यहीं पे विशाल और सुमित के दिमाग में कुछ और चलने लग पड़ा था। वो जानते थे कि विकास अगर ये फ्लैट छोड़ के चला जाएगा तो उसके बाद उनके जो खर्चे हैं वो कौन उठाएगा, उनको फाइनेंशियली कौन इतना हेल्प करेगा। तो उनके दिमाग में कुछ आया जो उन्होंने विकास से भी शेयर किया। विकास को उन्होंने बोला कि विकास को कमल से रिवेंज लेना चाहिए, जो कुछ भी उसने विकास के साथ किया है। लेकिन उनको पता तक नहीं था कि कमल का इसमें कोई हाथ ही नहीं था। कमल को बेचारे को खुद नहीं पता था कि कॉलेज में विकास के साथ ये सब कुछ हो रहा है। वो इन सब चीज़ों से अवेयर ही नहीं था। तो इन दोस्तों ने विकास को समझाना शुरू किया, लेकिन विकास के दिल में अभी भी कमल के लिए रिस्पेक्ट, फीलिंग्स सब कुछ था और वो कहीं ना कहीं जानता था कि कमल की इसमें कोई भी गलती नहीं है। लेकिन इन दोस्तों ने विकास को बहुत ही ज़्यादा भड़का दिया था कि तू इतनी रेपिटेटिव फैमिली से बिलोंग करता है, कॉलेज में तेरा एक ऑरा है, लेकिन अब हर इंसान तेरा मजाक उड़ा रहा है जस्ट बिकॉज ऑफ कमल। तो यहीं से विकास के दिल में भी चीज़ें आने लग पड़ी और वो भी अब चाहता था कमल से बदला लेना, और वो भी बहुत ही बुरे वे में। उन्होंने इसके लिए एक प्लान किया। उन्होंने प्लान किया कि वो कमल को विकास के फ्लैट में बुलाएंगे और इसके लिए विकास अगले दिन बहुत हिम्मत करके कॉलेज गया। कॉलेज में सब वैसा ही था, हर इंसान विकास को चिढ़ा रहा था, किसी को कोई रिग्रेट नहीं था, किसी को ये नहीं दिख रहा था कि विकास कितने दिनों बाद कॉलेज आया है, लेकिन सब उसके मज़े लिए जा रहे थे। विकास बहुत हिम्मत करके कमल के पास पहुंचा। उसने उससे बात करना शुरू किया, उसको समझाया कि उसको भी बहुत बुरा लगा ऐसी सारी बातें करके कमल के साथ। वो जानता है कि कमल की अपनी एक फीलिंग्स हैं और जो उसने बहुत ही रिस्पेक्टफुली विकास को बताई थी। तो वो चाहता था कि रात को वो फिर से हैंग आउट करें, विकास की फ्लैट में कमल फिर से जाए और सारा कुछ वैसा हो जाए जैसा पहले था। अब वहीं कमल जो इतना रिग्रेट में था, उसको लग रहा था कि उसकी वजह से शायद विकास फिर से वैसा आइसोलेटेड फील करना शुरू कर देगा, लेकिन अब उसको लग रहा था कि चीज़ें सॉर्टेड हो रही हैं, तो वो भी बिना सोचे इस चीज़ के लिए एग्री हो गया। अब रात हुई, कमल विकास के फ्लैट पे पहुंचा। वहाँ पे उन दोस्तों ने दारू वगैरह का प्लान किया था। अब जो विकास, विशाल और सुमित थे, ये पहले भी ड्रिंक करते रहते थे, लेकिन जो कमल था उसने अभी तक ट्राई नहीं किया था। इन्होंने फोर्सफुली कमल को भी कन्विंस कर लिया कि वो भी ट्राई करे, क्योंकि यही उम्र होती है और इससे ज़्यादा स्पेशल ओकेजन क्या होगा कि हमारी दोस्ती फिर से वैसी की वैसी हो रही है। कमल ने भी सोचा कि शायद यही एज होती है और यही परफेक्ट टाइम है सब कुछ शुरू करने का।
वो भी एग्री हो गया विकास और उसके दोस्तों के साथ, लेकिन शायद यही उसकी सबसे बड़ी गलती थी। तो अब धीरे धीरे सबने ड्रिंक्स करना शुरू किया, लेकिन इन दोस्तों ने प्लान किया था कि वो कमल के ड्रिंक्स में स्लीपिंग पिल्स मिला देंगे ताकि वो होश में ही ना रहे। और धीरे धीरे चीज़ें वैसी ही होती गई। ये खुद भी ड्रिंक कर रहे थे, लेकिन कमल की हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी क्योंकि वो पहली बार ड्रिंक कर रहा था, ऊपर से उसकी ड्रिंक्स में स्लीपिंग पिल्स भी थी। थोड़ी ही देर में कमल अनकॉन्शियस हो गया और उसके बाद विकास और उसके दोस्तों ने जो प्लान किया था वो उन्होंने एग्जीक्यूट किया। सबसे पहले नशे में विकास कमल को अपने साथ अपने रूम में लेके गया और उसने कमल के साथ रेप किया, लेकिन चीज़ें यहीं पे ख़त्म नहीं हुई। तो क्योंकि इसके बाद विशाल और सुमित भी नशे में थे, उनको खुद नहीं पता चला कि कब उन्होंने भी विकास के बाद कमल का रेप किया बारी बारी से। उनका गुस्सा भी ख़त्म नहीं हुआ था। उन्होंने इसके बाद कमल को पीटना शुरू कर दिया। उनको खुद भी नहीं पता चला कि उन्होंने किस किस चीज़ से कमल पे अटैक किया। जब तक उनको होश आया तो उन्होंने देखा कि कमल की हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी। मतलब जो कमल था वो लिटरली सांस भी नहीं ले रहा था। उनको देख के लगा कि कमल मर चुका है। तो पहले तो वो बहुत डरे हुए थे क्योंकि जो उन्होंने पहले किया था वो तो नशे में किया था। अब उनको होश आई थी। बचने का सिर्फ एक रास्ता था। उन्होंने प्लान किया कि वो कमल की बॉडी को कहीं फेंक आएंगे। उन्होंने विकास की ही गाड़ी में कमल की बॉडी को रखा। टाइम था सुबह के लगभग साढ़े तीन चार बजे। उन्होंने गाड़ी उठाई और वो बॉडी को जंगल की तरफ ले गए। जंगल के पास ही खेत थे और जो किसान थे वो उस ड्यूरिंग फसल का टाइम था, तो वो खेतों में ही रात को सो रहे थे। तो जैसे ही इन्होंने बॉडी को बाहर फेंका, इनको फील हुआ कि शायद कमल की सांसें अभी भी चल रही हैं और मे बी वो जिंदा है। लेकिन अब इन्होंने प्लान कर लिया था कि कमल जिंदा रहना ही नहीं चाहिए, क्योंकि कमल जिंदा बच जाता तो ऑब्वियसली उन तीनों को जेल जाना पड़ सकता था या फिर शायद इससे भी ज़्यादा कुछ बुरा होता। उन्होंने बिना सोचे कमल को जिंदा ही आग लगा दी। लेकिन इसी ड्यूरिंग जो किसान वहाँ पे खेतों में थे उन्होंने देखा कि सामने आग लगी हुई है। उनको लगा कि शायद किसी ने आग वगैरह लगाई है और कहीं उनकी फसल ना जल जाए, इसीलिए वो आग बुझाने भागे। लेकिन जैसे वो वहाँ पे पहुँचे तो उन्होंने देखा कि वहाँ पे एक इंसान जो शायद थोड़ी देर पहले जिंदा था वो जल रहा था। बड़ी मुश्किल से उन्होंने वो आग बुझाई और फटाफट से उन्होंने पुलिस को इंटीमेट किया इसके बारे में। तो पुलिस ने भी देखा कि ये जो बॉडी थी ये फिफ्टी परसेंट जल चुकी थी। तो पुलिस ने बॉडी को ऑटोप्सी के लिए भेजा। वहाँ पे एक बहुत ही शॉकिंग सच पुलिस को जानने को मिला। हालांकि तब तक कमल की फैमिली भी वहाँ पे पहुँच गई थी। तो उनको सुनने में आया कि कमल का मल्टीपल टाइम्स रेप हुआ है, उसके बाद उसको किसी ने पीटा है और शायद उसके बाद भी कमल जिंदा था। लेकिन फिर भी जो भी ये लोग थे उनका मन नहीं भरा, शायद उन्होंने कमल को जिंदा ही आग लगा दी। लेकिन इसके बाद क्योंकि कमल की बॉडी 40 टू 50 परसेंट जल चुकी थी, इसी वजह से कमल की जान चली गई थी। अब पुलिस इस केस को फाइल करने के लिए फैमिली की परमिशन लेना चाहती थी, लेकिन फैमिली को डर था कि कहीं फैमिली की बदनामी ना हो जाए कि उनके बेटे के साथ ये सब कुछ हुआ था।
ऑब्वियसली उस टाइम पे ये बात बहुत अजीब थी, ऐसा कभी इनमें से किसी ने भी नहीं सुना था। और दूसरी बात, कमल की एक बहन भी थी जिसकी शादी होने वाली थी और फैमिली को लग रहा था कि शायद ये बात अगर लोगों में फैलेगी तो उसकी वजह से कमल की बहन की शादी पे भी इम्पैक्ट पड़ सकता है। और वहीं जो उनका बेटा पहले से जा चुका था वो नहीं चाहते थे कि वो इस तरह से बदनाम हो, तो उन्होंने केस फाइल नहीं किया और सीधा कमल का अंतिम संस्कार कर दिया। अब ये जो विकास, विशाल और सुमित थे, इनका रास्ता बिल्कुल साफ हो गया था। इनको क्लियर था कि अब इनको कोई भी नहीं पकड़ सकता और ये बिल्कुल सेफ है। असल में रियल इंसिडेंट तो इसके बाद शुरू हुआ था। इसके बाद तीनों दोस्तों को सेम ही सपना आना शुरू हो गया। उनको सपने में कमल चलता हुआ और जलता हुआ दिखाई देता था, जैसे वो उसको छोड़ के आए थे। लेकिन इनको लग रहा था कि ये सपना शायद किसी एक को ही आ रहा है। जब दो तीन दिन लगातार ये सपना सबको आया तो उन्होंने एक दूसरे से शेयर किया, तब जाके उनको पता चला कि मे बी मैटर थोड़ा सीरियस है और कुछ ना कुछ गड़बड़ तो ज़रूर है कि ये तीनों को सपना सेम ही आ रहा है। लेकिन यहाँ पे चीज़ें अभी सॉर्टेड नहीं थी। इसके बाद भी चीज़ें बहुत भयानक होनी इनके साथ शुरू हुई। एक रात विकास सो रहा था, अचानक से उसको फील हुआ कि उसके साथ बेड पे कोई सो रहा है, जैसे कमल जब भी उनके फ्लैट पे आता था तो सोता था। विकास बहुत हिम्मत करके घूमा दूसरी तरफ, तो विकास को लिटरली बेड पे उसके साथ कमल लेटा हुआ दिखाई दिया, जो कि आधा जला हुआ था। विकास वहां से बहुत मुश्किल से भाग के अपने दोस्तों के रूम पहुंचा। जैसे उसने वहां पे सब कुछ बताया तो जो दोस्त थे वो समझ गए थे कि इनके साथ कुछ बुरा होना शुरू हो गया है। इन्होंने प्लान किया कि ये किसी तांत्रिक वगैरह को बुलाएंगे और अपना पूजा पाठ करवाएंगे या फिर किसी मंदिर वगैरह जाना शुरू करेंगे। लेकिन उससे पहले इनके साथ कुछ ऐसा हो गया जो इन सब चीज़ों से बहुत भयानक और बहुत ही ज़्यादा खतरनाक था। ये तीनों दोस्त कॉलेज गए हुए थे। अक्सर विशाल और सुमित इकट्ठे ही कॉलेज से वापस आते थे और जो विकास था वो ऑब्वियसली अलग स्ट्रीम का था तो उसकी टाइमिंग अलग थी। लेकिन इस दिन सुमित जैसे ही बाहर आया उसको विशाल दिखाई नहीं दे रहा था। उसने आसपास ढूंढने की कोशिश की कि अक्सर वो डेली ऑलमोस्ट साथ में आते थे, साथ में जाते थे। सुमित को ढूंढते ढूंढते विकास भी मिल गया, तो उसने उससे भी शेयर किया कि ऐसे ऐसे उनको विशाल नहीं दिखाई दे रहा। उन्होंने ढूंढना शुरू किया। इतने में ही उनको एक खबर सुनने को मिली कि विशाल की जो डेड बॉडी है वो रोड के बीचों बीच मिली थी और उसका जो सर था वो धड़ से अलग हो गया था। लोगों का मानना तो यही था कि एक्सीडेंट हुआ है, लेकिन देखने में ऐसा लग रहा था कि उसकी गर्दन ही किसी ने तोड़ के फेंक दी हुई है। मतलब ये दोनों दोस्त जो अभी बच गए थे, विकास और सुमित, बहुत ही ज़्यादा डर गए थे। इसके बाद इन्होंने ना कॉलेज देखा ना अपना फ्लैट देखा। दोनों ने प्लान किया कि वो अभी के अभी अपने अपने घर निकल जाएंगे और कुछ दिन वहाँ पे बिता के आएंगे, अगर सब नॉर्मल रहा तो।
दोनों अपने अपने घर चले गए, लेकिन इन चीज़ों ने अभी भी उनका पीछा नहीं छोड़ा था। अब सबसे पहला जो इंसिडेंट हुआ वो सुमित के साथ हुआ। सुमित अपनी फैमिली के साथ बैठा था, एकदम से अचानक से वो बहुत टेंस्ड था और अचानक से उठ के बोला कि जो कुछ मैंने किया है वो भुगतने का टाइम आ गया है, मुझे पे करना पड़ेगा जो भी गलतियां मैंने की हैं। और वो भागता हुआ गया अपने रूम की तरफ। रूम के अंदर उसने खुद को आग लगा ली। फैमिली से पहले कुछ समझे, उस दरवाजे को तोड़े, उन्होंने देखा कि सुमित पूरी तरह से जल चुका था। जैसा उन्होंने कोशिश की थी कमल को मारने की, बिल्कुल उसी तरह से सुमित ने अपनी जान दे दी। फैमिली को इस बात का पता तक नहीं था कि वो किस बारे में बात करके गया, क्या चीज़ का उसको पे करना है और क्यों उसने ऐसा कर लिया। मतलब फैमिली की माने तो उनका मानना था कि इस इंसिडेंट के दौरान जब सुमित ऐसी बातें कर रहा था तो उनको लग रहा था कि सुमित अपने कंट्रोल में था ही नहीं। ऐसा लग रहा था कि वो किसी ना किसी चीज़ से पोजेस्ड है। शायद कमल की आत्मा ने उसको पोजेस्ड कर लिया था, जिस वजह से उसने खुद को ही आग लगा ली और खुद की ही जान दे दी। अब बचा था विकास, जिससे ये सारा इंसिडेंट शुरू हुआ था। विकास के साथ भी ऐसा ही कुछ भयानक होने वाला था। तो जो विकास था उसका मेंटल स्टेटस धीरे धीरे खराब हो रहा था। ऐसे वो चीखता रहता था, कुछ भी बोलता रहता था। इनफैक्ट कुछ दिनों में ही उसने चीख चीख के हर इंसान को बताना शुरू कर दिया कि उन्होंने कमल के साथ क्या किया है, उन्होंने कमल को किस तरह से मारा है। लोगों को विश्वास ही ना हो कि विकास बातें कैसी कर रहा है। लेकिन धीरे धीरे वो बिल्कुल ही पागल हो चुका था। वो कभी कभी खुद को हार्म करता था, कभी चीखता रहता था कि उसको कमल दिखाई दे रहा है, कभी उसको विशाल दिखाई दे रहा है, कभी उसको सुमित दिखाई दे रहा है। और वो बस यही बोलता रहता था कि हमने कमल के साथ ऐसा किया, हमने कमल के साथ ऐसा किया, इसलिए हम ये भुगत रहे हैं। किसी को आइडिया नहीं था विकास के गांव में कि विकास बात किस चीज़ की कर रहा है, लेकिन असलियत सिर्फ विकास जानता था। मतलब इसके बाद जो विकास था वो खुद के लिए भी थ्रेट बन गया था और आसपास के लोगों के लिए भी थ्रेट बन गया था। वो बहुत अजीबोगरीब हरकतें करता था। मतलब फैमिली का फाइनेंशियल स्टेटस इतना अच्छा था तो उन्होंने पूरी कोशिश की कि विकास को बेस्ट से बेस्ट ट्रीटमेंट दिया जाए, लेकिन विकास पे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा था। इतना सब कुछ करने के बाद डॉक्टर ने उनको यही सजेस्ट किया कि इसको असाइलम में भेज दिया जाए, क्योंकि अगर ये ठीक हो सकता है तो ये सिर्फ वहीं पे ठीक हो सकता है, अदरवाइज़ इसका वहीं पे रहना ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ये अपनी फैमिली के लिए भी थ्रेट हो सकता है। उसके बाद से नोबडी नोज़ कि विकास ज़िंदा है, मर गया है, कहाँ पे है या कहाँ पे नहीं है। तो गाइज़ मैंने बहुत सारे इंसिडेंट्स आज तक कवर किए हैं, बहुत सारे लोगों के इंसिडेंट सुने हैं, लेकिन ये इकलौता ऐसा इंसिडेंट था जो कि उन सबसे बहुत हटके था। मतलब कमल एक ऐसा इंसान जिसकी शायद कोई गलती ही नहीं थी, जो इंसान इतना अच्छा था कि वो कंसर्न था एक ऐसे दोस्त के लिए जिससे कोई बात बात नहीं करता था, लेकिन फिर भी उसकी मौत इतनी बुरी हुई। सो आई रियली होप आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग हैं जो सिर्फ वीडियोस देखते हैं और चले जाते हैं। मैं अगर कॉन्टिन्यूसली आपके लिए कंटेंट डाल रहा हूं तो बदले में मैं यही एक्सपेक्ट करता हूं कि आप लोग कम से कम चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर करेंगे। और साथ ही अनफॉर्चुनेटली मैं चाहता नहीं किसी के साथ हुआ हो, लेकिन अगर आपके पास ऐसा कोई इंसिडेंट है जो आपके साथ, आपके रिलेटिव के साथ या फिर आपके किसी दोस्त के साथ हुआ है, और अगर आप चाहते हैं कि मैं यहाँ पे उसको नरेट करूँ जैसे मैंने आज का इंसिडेंट नरेट किया, तो आप मेरी मेल आईडी या फिर Instagram पे मुझसे शेयर कर सकते हैं। दोनों का लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So see you next time in next video. Bye bye.